जहासी रोड पर सड़क खुदी होने के कारण कई लोग धूल उड़ने से बीमार पुलिस की आवाज नियूस के पत्रकार अतुल जैन की खबर का हुआ फिर असर खबर बद्य प्रदेश जलश्यपुरी जहासी रोड आई टी आई के पास से आ रही है यहाँ पुलिस की आवाज नियूस के पत्रकार अतुल जैन की खबर का फिर हुआ है असर मामला जहासी रोड आई टी आई के पास का है जहाँ दो साल से सड़क खुदी पड़ी है गिट्टी और धूल खाने के लिए यहाँ के आसपास लोग मजबूर है लेकिन अफसोस सब जगे शिकायत करने के बाद भी फिर भी सड़क का सम्विधान नहीं हुआ जब जाकर यहाँ के रहने वाली लोगों ने इस सड़क की शिकायत मीडिया के सहरा लेकर पत्रकार अतुल जैन से खबर प्रशकाशित करकवा कर शीमन महाराज यह शोदरा राजे सिंधिया राजी तक खबर पहुचाई इस सड़क की शिकायत पहुचते ही जनता को महाराज साब का आशिरवाद मिला और हो गया सड़क का काम चालू जो दो साल से लुका पड़ा था ठेके दाद द्वारा फिर से चालू करा दियागा सड़क का काम चालू होते देखकर वहाँ से निकलने वाले एवं आसपास के रहने वाले लोगों में खुशी की लहर दोड़ पड़ी आसपास के लोगों उसने जब टेक्टर का काम कर रहे अमर सिंग शाक के से पूचा यह रोड कहा से कहा तक डली जाएगी अमर सिंग ने बताये यह सड़क घुड़ा चौराय से हवाई पट्टी तक बनाई जाएगी यह काम दो साल से रुका पड़ हुआ पड़ा है जिसे फिर से चालू कर दिया गया है जहां सी रोड इदगा के पास रहने वाले वाडवासियों श्रीमंद महरास साहब को बहुत बहुत धन्नवाद दिया खबर शीमन महारास साब तक पहुंचाने के लिए पुलीस की आवाज पत्रकार अतुल जैन को भी धन्यवाद दिया गया एवं आभार व्यक्त किया अच्छे आभाई पट्टी किया के लिए कपसे हुआ है अभी चालू पढ़ाता है ना कापी टाइम जे दो-एक साल जे अब जिस चालू कपसे हुआ बही या ज़्यार अच्छे अच्छे इन्यवाद अच्छे पूरी सड़क पनेगी और यीद्गा के सामने जो बीच में वो वो भी तंपलेट होगी तीजे दरने वागी